ना ही कोई बेसन, ना ही कोई झंझट है यहाँ पे boondi बनाने की, तब भी ये बनते हैं बिल्कुल Perfect Motichoor Laddu. तो मैंने इसको कैसे बनाया तो आज सीखते हैं। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ चने की दाल, जो है डेढ़ कप। इसे सोक करिए कम से कम तीन से चार घंटे के लिए। उसके बाद आपने इसको कर लेना है ब्लेंड। विदाउट Water आपने इसको पीस लेना है। दरदरा सा पीसिएगा, हल्की सी ना कोर्सली पीसिएगा इसको। बस पतली पतली आपने इसकी टिक्की बना लेनी है। जितनी पतली आप रखेंगे उतनी अच्छे से परफेक्टली फ्राई होंगी। मैं इसको फ्राई कर रही हूँ देसी घी में, आप चाहें तो और में भी कर सकते हैं, बस तीन से चार मिनट तक के लिए। जब ये अच्छे तरीके से ठंडी हो जाए ना, कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के बाद, अब आपने यहाँ पे छोटे इसके पीसेस कर लेने हैं एंड इसको ब्लेंड कर लीजिए। मतलब लो पे चलाइए एंड ऑफ कर दीजिए मिक्सी को। बस देखिए इस तरीके से दरदरा सा पीसिएगा। यहाँ पे चाशनी बनाने के लिए आपको जो चाशनी रखनी है ना, हल्की सी चिपचिपी रखिएगा। जब आपको लगे कि एक तरह बस बन गया है, बस उसी टाइम आपने फ्लेम को ऑफ कर देना है एंड इस boondi को यहाँ पे ऐड कर देना है। फ्लेम जो है वो मेरी इस पॉइंट पे बिल्कुल ऑफ है। ऊपर से ऐड करेंगे one to two tablespoon देसी घी, साथ साथ इलायची पाउडर एंड मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ खरबूजे की मींग। इसे कवर करेंगे फिफ्टीन minutes के लिए, जिसे परफेक्टली सोक कर ले ये चाशनी अपने अंदर boondi. छोटे बड़े लड्डू आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसका बिल्कुल स्टैंडर्ड साइज़ रखा है। बच्चे तो इसे पसंद करेंगे ही, साथ साथ बड़ों को भी बहुत पसंद आने वाले हैं। लग रहे हैं ना बिल्कुल सेम एज market style. ज़रूर ट्राई करें अपने घर पे एंड मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए नेक्स्ट रेसिपी में आप लोग के साथ क्या शेयर करूँ।